जन्म के महीने से जाने अपने सारे राज साल के बारह महीनों का अपना अलग ही महत्व है और आईए जानते हैं कि कि आपके व्यक्तित्व में जन्म के महीने से कौन से गुन अपने आप आ गए हैं। देखिए किस माह में जन्म लिये लोग कैसे होते हैं। नमबर एक जनवरी साल का सबसे पहला महीना अपने खुशनुमा मौसम के लिए खासा पसंद किया जाता है इस महीने में पैदा होने वाले लोग बहुत खूब सुरत होते हैं इनकी कपडों में खास रुची होती है इनकी फैशन की समझ जबरदस्त होती है इस महीने में पैदा होने वाले लोग को बोरियत काफी जल्दी महसूस होती है क्योंकि ये लोग उर्जा से भरे होते हैं उपरी तोर पर ये लोग ज्यादा शोर करने वाले प्रतीत होते हैं क्योंकि ये लोग जोश से भरे होते हैं इस महीने पैदा होने वाले लोग अपने भावनाओं को छुपा कर रखते हैं इनके अंदर क्या चल रहा है इसका पता लगाना बेहद मुश्किल काम है ये लोग ज्यादा इमोशनल होते हैं और इमोशनली हर्ट होने पर इन्हें दुख से बाहर आने में लंबा समय लगता है इस महीने में पैदा होने वाले लोगों के विचार समझ पाना मुश्किल होता है ये लोग हकीकत और सपनों को समान महत्व देते हैं फरवरी में पैदा होने वाले लोग होशियार और इंटेलिजेंट होते हैं, इन्हें समझ पाना आसान नहीं है, जब आप महसूस करने लगते हैं कि आपने इन्हें थोड़ा जान लिया है, इनके व्यक्तित्व का नया पहलू आपके सामने आ जाएगा, इन लोगों का व्यक् दिशें लगाई जाए, तो इसका विरोध करने में इन्हें ज्यादा समय नहीं लगता, इनके इमोशन्स काफी स्ट्रांग रुप में बाहर आते हैं, ये लोग अपने आसपास के लोगों को खुश रखते हैं, नमबर 3, मार्च, इनका व्यक्तित्व खूबसूरत और आकर इनकी सेक्स अपील जबरदस्थ होती है, ये लोग शरमीले स्वभाव के होते हैं, और ये बहुत मुश्किल से घुल मिल पाते हैं, ये लोग सच बोलने वाले और डयालू होते हैं, मार्च में पैदा होने वाले लोग शांतिप्रिय होते हैं, ये लोग दूसरों की इन्हें जल्दी गुस्सा आता है किन्टु ये लोग विश्वास के काबिल कम होते हैं, अपने इमोशन्स को छुपा कर रखते हैं, इनके मन को पढ़ना दुनिया का सबसे मुश्किल काम है, ये लोग चौकनने होते हैं और लोगों के विशय में एक राय कायम करते हैं, जिसे बदलाना बहुत मुश्किल काम है, नमबर चार अप्रेल, अप्रेल में पैदा होने वाले लोगों के व्यक्तित्व में विभिन्ता होती है, ये लोग ज्यादातर परिस्थितियों में सामन जस्य बिठाने की कोशिश करते हैं, ये लोग मजाकिया और माहौल को हलका रखते हैं, ये लोग जिद्धी स्वभाव के होते हैं और दूसरों से पहले ही अपनी बात कहना पसंद करते हैं, हर विशय में इनकी राय इनके लिए सटीक होती है, ये लोग शांत स्वभाव के होते हैं, इनके दूसरों के लिए दया की भावना बहुत अधिक होती है, ये लोग इमानदार होते हैं, साथ ही साथ इनका आत्म विश्वास गजब का होता है, इनकी याद रखने की क्षमता काफी होती है, और ये खबरों से अपडेट रहना पसंद करते हैं, ये लोग अपने आसपास के लोगों को प्रोच साहित करते हैं, इन लोगों की खेल, संगीत और नमबर पांच मई, इस महीने पैदा होने वाले लोग बहुत जिद्धी और कठोर दिल के होते हैं, ये हमेशा जोश से भरपूर होते हैं, और अपने दिल की सुनते हैं, इनके विचार सटीक होते हैं, इन्हें जल्दी गुस्सा आता है, लोग इनकी तरफ आसानी से हो जाते हैं, इन्हें आकर्शन का केंद्र बने रहना पसंद है, ये लोग काफी खूबसूरत होते हैं और इनका दिमाग काफी तेज होता है, ओपोजिट सेक्स वालों के साथ घुलने मिलने में इन्हें बहुत समय लगता है, इन्हें सपने देखना पसंद होता है, इन्हे अमुमन कान और गर्दन में तक्लीफ रहती है, इनमें कलपना शक्ती बहुत अधिक होती है, साहित्य और कला में इनकी गहरी रुची होती है, घर में रहना नापसंध होता है नमबर छे जून और जल्दी हर्ट हो जाते हैं, इनहें गुस्सा भी अनियंतरित आता है, बाद में पच्टाते हैं, कुछ लोग बहुत समझदार भी होते हैं और जल्दी माफ कर देते हैं, इनका दिमाग काफी तेज होता है और इसलिए इनहें अधिकतर चीजें याद रहती हैं, ये कई बा लोगों के विशय में गलत धारना बना लेते हैं, दुनियादारी की परियाप्त समझ इनमें होती है, बहतरीन दोस्त साबित होते हैं इस माह में पैदा हुए लोग आमतोर पर काफी लोग प्रिय होते हैं और इनके आसपास के लोग इनसे खुश रहते हैं, इनहें नए दोस्त बनाना और घुमना फिरना बहुत पसंद होता है ये ओपोजिट सेक्स के लोगों के साथ आसानी से घुल मिल जाते हैं, इनका प्रेम जीवन सुखद होता है, इनहें चीजें इकठी करने का शौक होता है, और इनके पास किसी खास चीज का अच्छा कलेक्शन होता है, इनहें फिल्मों में खास रुची होती है, और इनमें प्रसिद्ध अभिनेता या अभिनेतरी बनने की संभावना काफी होती है, नमबर आठ अगस्त, इनमें जोश अत्यधिक मात्रा में होता है, ये लोग बहुत बहादुर होते हैं, और खत्रों की परवाह नहीं करते, इनहें लोगों में खास बने रहना पसंद होता है, इनक के साथ घुलना मिलना आसान होता है, इनहें बात करना और गाने गाना खास पसंद होता है, संगीत में खास रुची होती है, ये लोग अकसर दिन में सपने देखते हैं और उन्हें पूरा करने की सभी काबलियत इनमें होती है, इनका ध्यान बड़ी आसानी से भटक जाता है इनकी कलपनाशिल्ता जबरदस्थ होती है, पढ़ाई करना इन्हें पसंद नहीं होता, इन्हें आजादी पसंद होती है, ये काफी खूबसूरत होते हैं इस माह में पैदा होने वाले लोग उर्जा से भरपूर होते हैं, ये बहुत जल्दबाजी में निरने लेते हैं और बाद में पच्चताते हैं, इन्हें खुद से प्यार होता है, इन्हें अपने प्रशंसकों से घिरा रहना पसंद होता है, ये काफी समझदार होते हैं और द दोस्तों की संख्या बहुत होती है, opposite sex के साथ संबंधों में काफी तेज होते हैं और जल्दी ही आगे तक बढ़ जाते हैं, इन्हें नई जगहों पर जाना बहुत पसंद है, इनकी sex appeal इनके साथी को सबसे बहतर समझ में आती है. नंबर 10 अक्टूबर इन्हें बातचीत करना बेहत पसंद होता है, जो लोग इन्हें पसंद करते हैं, ये उनके साथ बेहत इमानदार होते हैं, इनका मन बेहत खूबसूरत होता है, साथ ही साथ ये आकरशक व्यक्तित्व के स्वामी होते हैं, इन्हें अकसर गुस्सा आजात ये बहुत बहादुर होते हैं और दोस्त के रुप में बेजोड होते हैं, भावनात्मक तौर पर जल्दी आहत हो जाते हैं, इससे जल्द ही बाहर आजाते हैं, इनकी सोच बहुत व्यापक होती है, ये अपनी भावनाओं को छुपाने में यकीन नहीं रखते और जो सामने हो वही अंदर भी होते हैं। इनके विशय में किसी भी प्रकार की राय कायम करना आसान नहीं होता। ये लोग बेहत खूबसूरत होते हैं और ऑपोजिट सेक्स में अच्छी खासी लोग प्रियता हासिल कर लेते हैं। नंबर 11 नवंबर इस माह में जन्मे लोग बहुत इमानदार होते हैं। ये अगर किसी काम को शुरू करते हैं तो उसे खत्म के बाद ही इनहें चैन मिलता है। ये कई बार खतरनाक भी साबित होते हैं। इनका रहस्यमय व्यक्तित्व लोगों को इनकी तरफ खीचनता है। य ये बहुत ज्यादा समवेदनशील होते हैं और इनहें गुस्सा जल्दी आता है। ये नए लोगों से मिलना पसंद करते हैं। भीड में अपनी अलग पहचान बनाने में सफल होते हैं। छोटी छोटी बातों का इनहें बुरा लग सकता है। पर ये खुश्मिजाज होते ह हैं विश्वसनियता ही इनकी पहचान है। नंबर 12 दिसंबर इस माह में जन्मे लोग बाकी किसी भी माह में जन्मे लोगों से ज्यादा खूबसूरत होते हैं। ये लोग इमानदार और दयालू होते हैं। ये लोग देश भक्त होते हैं। इनमें प्रतियोगिता की भावन बहुत अधिक होती है, ये खेलों में बहुत अच्छा प्रदर्शन करते हैं, इन में धैर्य की कमी होती है, और हर काम में जल्द बाजी करते हैं, ये आसानी से अपना प्रभाव छोड़ते हैं, इनके साथ समय बिताना अच्छा लगता है, लेकिन इन्हे समझना मुश्किल हो संध होता है ये बहुत जल्दी दोस्त बनाते हैं